मंत्री श्री पटेल से राजदूत डॉक्टर सुहेल ने की मुलाकात। किसान कल्याण तथा कृषि विकास मंत्री श्री कमल पटेल से आज लेबनान में पदस्थ भारतीय राजदूत डॉक्टर सुहेल एजाज खान ने सौजन्य मुलाकात की। मंत्री श्री पटेल ने राजदूत डॉक्टर सुहेल को कृषि के क्षेत्र में मध्यप्रदेश की उपलब्धियों से अवगत कराया। मेंटेनेंस के लिए बिजली शटडाउन की जानकारी व्हाट्सएप ग्रुप में डालें। ऊर्जा मंत्री श्री तोमर ने पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के कार्यों की समीक्षा में दिए निर्देश। मेंटेनेंस के लिए बिजली शटडाउन की जानकारी उपभोक्ताओं के व्हाट्सएप ग्रुप में भी डालें, इसका समाचार भी जारी करें। ऊर्जा मंत्री श्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने यह निर्देश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के कार्यों की समीक्षा में दिए। बीयर पर आयात शुल्क घटाने पर समिति सहमत: गृह मंत्री डॉक्टर मिश्रा। आबकारी संबंधी मंत्री समूह की बैठक हुई आयोजित। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने नीम और पीपल के पौधे लगाए। बैडमिंटन एवं टेनिस के प्रतिभाशाली खिलाड़ियों ने भी पौधे रोपे। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने स्मार्ट उद्यान में नीम और पीपल के पौधे लगाए। मुख्यमंत्री श्री चौहान के साथ भारत यूथ फोरम संस्था के सदस्यों ने भी पौधारोपण किया। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने प्रतिभावान खिलाड़ियों को दी प्रोत्साहन राशि और आशीर्वाद। बैडमिंटन का थॉमस कप जीतकर इतिहास रचने वाली टीम में मध्यप्रदेश के प्रियांशु भी। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने आज निवास पर प्रदेश के उदीयमान खिलाड़ियों को प्रोत्साहन राशि भेंट की। श्री प्रियांशु राजावत को दस लाख रुपए और सुश्री गौरांशी एवं धनंजय दुबे को पच्चीस पच्चीस लाख रुपए की राशि के चेक प्रदान किए गए। अमृत सरोवर को बनाएँ देशभक्ति केंद्र: मुख्यमंत्री श्री चौहान। आंगनबाड़ियों के बच्चों के सहयोग के लिए आगे आए समाज। आपराधिक तत्वों पर करें सख्ती से नियंत्रण: प्रभारी मंत्री जिलों में करें प्रतिमाह समीक्षा। मंदसौर जिले में लिंगानुपात में सुधार बड़ी उपलब्धि, एक हजार बेटों पर एक हजार इक्कीस बेटियाँ जन्मी। प्रधानमंत्री आवास योजना में मंदसौर में हुआ है श्रेष्ठ कार्य। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने की मंदसौर और झाबुआ जिले में संचालित योजनाओं की समीक्षा। प्रदेश में साख जमा अनुपात को बढ़ाने का पूरा प्रयास करें बैंकर्स: मुख्यमंत्री श्री चौहान।
इमरान समर्थकों के पहुंचने के पहले ही सुरक्षा बलों ने इस्लामाबाद पर डाला घेरा। नाटो प्रमुख बोले, यूक्रेन का समर्थन जारी रखेंगे, लेकिन सीधे युद्ध में शामिल नहीं होंगे। सत्ताईस मई को धरती के पास से गुजरेगा करीब दो किलोमीटर चौड़ा एस्टेरॉयड। ऐसी डेली अपडेट्स के लिए देखते रहिए news digest metromirror dot com.